बिना अंजाम की परवाह किए बेबाकी से अपनी बात रखने वाले युवा खिलाड़ी Riyan Parag ने T twenty world cup पर एक बड़ा बयान दे दिया। Riyan Parag से जब मौजूदा T twenty world cup की टॉप चार टीमों की भविष्यवाणी करने को कहा गया, जो कि अमूमन हम आमतौर पे किसी भी खिलाड़ी से पूछते नजर आएंगे इस समय, तो उन्होंने साहसिक प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि भाई उन्हें टूर्नामेंट को देखने में कोई दिलचस्पी ही नहीं है। उनके स्टेटमेंट से ऐसा लग सकता है कि वो बड़े अहंकारी किस्म के हैं। कभी कभी अहंकारी समझे जाने वाले Riyan Parag ने कहा कि जब वो खुद वर्ल्ड कप खेलेंगे तो शीर्ष चार टीमों के बारे में सोचेंगे, वरना उनको वर्ल्ड कप देखने में भी कोई इंटरेस्ट नहीं रह गया है। याद हो कि संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यू एस ए और वेस्टइंडीज की संयुक्त मेजबानी में हो रहे I C C T twenty world cup की शुरुआत दो जून से हो चुकी है। टीम इंडिया की अनाउंसमेंट हो चुकी है और उसमें Riyan Parag का नाम नहीं है जाहिर तौर पर। हालांकि आईपीएल में यह सीजन उनका कमाल का गया है। सोशल मीडिया पर वायरल हुई एक वीडियो क्लिप में Riyan Parag ने शुरू में संकेत दिया कि भाई टॉप चार में भारतीय टीम तो जरूर होगी, लेकिन फिर शीर्ष चार का जवाब देने से उन्होंने इनकार कर दिया। The Bharat army से बातचीत के साथ Riyan Parag ने कहा कि यह एक पक्षपातपूर्ण उत्तर होगा, लेकिन बहुत ईमानदारी से कहूं तो मैं विश्व कप नहीं देखना चाहता। मैं सिर्फ यह देखूंगा कि आखिर में कौन इसे जीत रहा है और मुझे खुशी होगी। जब मैं विश्व कप खेलूंगा तो मैं शीर्ष चार और उन सभी के बारे में सोचूंगा। हाल ही में Riyan Parag ने यह भी दावा किया कि वो एक दिन भारत के लिए जरूर खेलेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। पराग ने एक पी टी आई को इंटरव्यू के दौरान कहा कि किसी पॉइंट पर जाकर तो आपको मुझे सेलेक्ट करना ही होगा, यह मेरा विश्वास है, मैं भारत के लिए खेलने जा रहा हूं। मुझे वास्तव में इस बात की परवाह नहीं है कि आप कब मुझे खिलाएंगे, लेकिन आपको मुझे खिलाना पड़ेगा। बता दें कि असम के बाईस वर्षीय खिलाड़ी ने इस साल शानदार आईपीएल सीजन का आनंद लिया और rajasthan royals के लिए नंबर चार पर आकर एक सौ पचास के करीब स्ट्राइक रेट से पांच सौ तिहत्तर रन बनाए। दो हज़ार अठारह में rajasthan royals से आईपीएल डेब्यू करने वाले Riyan Parag पिछले पांच सीजन में कुछ खास नहीं कर पाए थे, लेकिन इस सीजन उनका बल्ला आग उगला है। ऐसे में देखना इंटरेस्टिंग होगा कि भाई उनकी फॉर्म किस तरीके की है और भारतीय टीम के लिए अगर वो खेलते हैं तो कब खेलते नजर आएंगे। फिलहाल इंटरेस्टिंग ये होगा कि वो T twenty world cup को लेकर जो उनका बयान है उस पर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी Sports की दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए Sports नाइन। मेरा नाम है आयुष मिश्रा, नमस्कार।